दोस्तों, Mahabharata ग्रंथ में कई बार युधिष्ठिर को धर्मराज का दर्जा दिया गया है, किंतु खुद युधिष्ठिर ने Mahabharata में तीन बार अपने धर्म का उल्लंघन किया था। हम आपको ये तीनों वृतांत हमारी तीन वीडियो के माध्यम से बताएंगे और इस वीडियो में हम आपको उनके पहले धर्मोल्लंघन का वृतांत बताएंगे जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। बाकी के दो वृतांत हम आपको अगली दो वीडियो में बताएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब पांडव और कुंती लाक्षागृह के षड्यंत्र से बचकर वन में ब्राह्मणों का भेष धरकर छिपकर रह रहे थे तो हम सब जानते हैं कि उन्हें द्रौपदी स्वयंवर का समाचार मिला था। पांचों पांडव दान लेने के लिए उस स्वयंवर के लिए रवाना हुए थे। रास्ते में उन्हें वेदव्यास जी मिले थे, जिन्होंने उन्हें बताया था कि वो सही जगह जा रहे हैं, क्योंकि उन पांचों का विवाह द्रौपदी से ही होना है, ये पहले से निश्चित है। ये खुद वेदव्यास ने पांचों पांडवों को बताया था। जब अर्जुन द्रौपदी को उनके स्वयंवर से जीतकर अपनी माता की कुटिया में ले आए तो उनकी माता के दिए आदेश के कारण उन सबको द्रौपदी से विवाह तो क्योंकि युधिष्ठिर को पहले ही अगर मैं ये बात पता चल गई थी कि उन सबका विवाह द्रौपदी से ही होगा तो युधिष्ठिर को द्रौपदी स्वयंवर में नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि युधिष्ठिर को पहले से ही मालूम था कि जिस महिला का विवाह पांच पतियों से होता है उसे समाज में नीची नजरों से देखा जाता है। युधिष्ठिर यह बात भली भांति जानते थे, किंतु केवल अपने भाइयों को आपस में जोड़कर रखने के लिए उन्होंने इस निष्क्रिय वृतांत को सही बताया। उन्होंने एक महिला का उदाहरण दिया जिसका विवाह सात ऋषियों से हुआ था। यदि युधिष्ठिर पहले ही पांचों पांडवों को द्रौपदी स्वयंवर में जाने से रोक लेते तो द्रौपदी का स्वयंवर स्थगित हो जाता, क्योंकि हम सब जानते हैं कि द्रौपदी के स्वयंवर में कोई भी द्रौपदी को जीत नहीं पाया था, जिससे द्रौपदी का कभी अपमान नहीं होता और कभी Mahabharata का युद्ध भी नहीं होता। किंतु केवल अपने पांचों भाइयों को एकजुट रखने के लिए युधिष्ठिर ने अपने धर्म का उल्लंघन किया। ये पूरा वृतांत व्यास रचित जयास्मिता में स्पष्ट रूप से उल्लेखित है। यदि आप हमारे विचारों से सहमति रखते हैं या कोई मतभेद रखते हैं तो अपने मतभेद को हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दें और अगली दो वीडियो के नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी पाने के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें।